हेई वार्ट सफ गाईज दिस इस मंचीट एंड वेलकम बैक टू मैं अनदर फीडियो सो गाईज हमारे आज के एपिसोड में बात करने वाले हैं एक काफी तगडी एंड काफी एक्टिव डोग पीड के बारे में जिसे हम लोग एथलीट डोग पीड भी कहते हैं जिसका नाम है पिटबुल तो गईस एथलीट डोग पीड मैंने इसलिए कहता हूं कि यह बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं जो दूसरी डोग पीड के लिए काफी मुश्किल होते हैं तो आज यह पिटबुल पपीड में आप लोग लेकर आऊं जिए काफी अच्छी क्वालेटी के हैं और उनर के पास यह तीन पपीड अफैलिबल हैं जिसमें से एक मेल और तो फीमेल से हैं इन सबसे इच्छी बात यह हैं कि पपीड जो हैं जे ब्लू आइस में हैं तो फेज पहले अगर पपीड की क्वालेटी के बार इंब बात करें तो पपीड काफी अच्छी क्वालेटी में बाकिए आप लोग जज़ कर पाऊगे चब आप लोग इनकी पेरेंट्स की क्वालेटी देखोगे तो फिस पिटबूल एक ऐसी डोग पीड है जिने आप लोग किसी भी टैफ्स के बना सकते हैं अगर आप लोग इने थोड़ा अग्रेसिव बनाना चाते हैं तो उसके लिए भी ये टेंट करने होंगे और अगर आप लोग इने फैमिली डोग पीड बनाना चाते हो तो उसक उपर कि आप लोग अपने पिटबूल को कितना टाइम दे पाते हैं उन्हें सोसलाइज और टेंड करने के लिए क्योंकि इनके लिए रनिंग और एक्सरसाइज में काफी जरूरी होती है क्योंकि ये चीज में आप लोग को स्टार्टिंग में बता चुका हूँ कि ये वन अप दी एनेजेटिक डोग पीड में से एक है तो इनकी एनरजी को वेस्ट कराना काफी जरूरी होता है वैसे दोस्तों काफी लोग ऐसे होते हैं जो इसी चीज के लिए पूछते हैं कि वह हमें पिटबूल न चाहिए बट वो सिर्फ ब्लू आइस में होना चाहिए तो जिन लोगों की भी ऐसी रिक्वर्मेंट है उन लोगों के लिए पपीज बहुत ही अच्छे है और पसली मुझे कलर भी काफी प्यारा लगा बाकि आप लोगो वाइट कलर के पिटबूल पसंद है क्या फिर नहीं यह चीज मुझे कमेंट शेक्चन में लिखके चरूर बताएं और वैसे भी दोस्तों उनने प्राइस काफी रिसनेवल रखा है क्योंकि अगर आप लोग ब्लू आइस के पिटबूल को पर्चेस करते हो तो उनका प्राइस थोड़ा एक्स्पेंसिव होता है बाकि तीनों यह पपीस बिल्कुल एक्टिव है और उनने इनकी डिफॉर्मिंग भी कर रखी है बट वाइस यह चीज तो आप लोग को खुद भी करनी होगी क्योंकि स्टार्टिंग में जो पपीस होते हैं उनकी डिफॉर्मिंग 15 डेस में होती है उसके बाद से आप लोग मन्त में कर सकते हैं और दिरे दिरे जैसे उनकी एज बढ़ती है तो उसी तरह से आप लोग उनकी डिफॉर्मिंग साइकल चला सकते हो तो फिस एक परमा आप लोग को इनके पेरेंट से ही मिलवा देता हूं तो यह देखे गाईस यह है इनकी मैटिंग की वीडियो दोनों इडोक्स बहुत अच्छी क्वालेटी में है जो वाइट कलर में वो है फादर और जो क्रे कलर में है वो है मदर वैसे दोस्तों पपीस जो है इस यह होम ब्रीडिंग के हैं तो अगर आप लोग चाओ तो डोग उनर को वीडियो कॉल करके इन पपीस को लाइव भी देख सकते हो तो फिस अगर इन पपीस की बागी की इनफोर्मिशन के बारे में बात करें तो पपीस आज 41 डेस के हो चुके है और ओनर की जो लो से एक प्रेश पपी ला सकते हो बाकी फाइल अगर इनके प्राइस के बारे में बात करें तो भाई उन्हें चुन पपीस के प्राइस के डिमांड की है वो मेल की के 10,000 पीस 10,000 रुपे और फीमेल की के जस्ट 8,000 पीस यानि सिर्फ 8,000 रुपे ऐसे को देखते हुए से और भी बात कर सकते हो I mean थोड़ा बहुत प्राइस कम और भी हो सकता है बाकी अगर इनके प्राइस के क्वार्टी और ये वीडियो पसंद नहीं है प्लीज वीडियो को भी लाइक जरू करते हैं तो मिलता हूं आप लोग से एक और न्यों इंट्रस्टिंग वीडियो में सो टेक केर एंड बाबाए